आया।
हेलो नमस्ते।
हेलो हम लोग इधर हैं जाओ जाओ। हाँ, जाओ।
जय माता दी कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और जो भैया दीदी हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। और ब्लॉग को आज मैंने यहीं से शुरू कर दिया है। अभी चल रहा है किचन में तो चलिए चलते हैं किचन में। आई थी चाची के यहाँ, थोड़ा सा कुछ काम था तो उनकी लड़कियाँ बैठी हुई थी, जिनको आप सभी ने देखा, और वो उनके लड़के थे जो मुझे ना चिढ़ा रहे थे। और बाबू से पहले मिल लीजिए आप सभी, क्योंकि बाबू को नहीं लाती हूँ वीडियो में तो फिर आप सभी ना शिकायत करते हैं। बोलो, इधर देखो बाबू बाबू बातें कर लो, बातें कर लो, इधर देखो देखो देखो, नमस्ते कर दो, कुछ ना बोलो तो नमस्ते कर लो, हाय कर दो ऐसे, हाय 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 करो, स्माइल कर दिया। हाँ। हंस दो, फिर से एक बार हंस दो, एक बार फिर से हंस दो। ये देखिए, इनको यही करना है बस, है ना? अरे रे रे, अरे रे रे।
तो देखिए, अभी मैं आ चुकी हूँ किचन में और आज है अष्टमी, नवरात्रि का आखिरी दिन, नवमी अष्टमी के दिन ही मनाई गई है ना इस साल। तो माता रानी को मुझे भोग लगाना है तो बस बन रहा है वही भोजन आज उन्हीं के लिए। और खाने में बनाया है मैंने हलवा, सूजी का पूड़ी और हम लोगों ने अपने लिए बनाई है सब्ज़ी और चावल। पूड़ियाँ भी खाएँगे लेकिन सब्ज़ी जब तक बनेगी नहीं चावल तो फिर पेट नहीं भरेगा ना इसीलिए। और नवमी की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएँ। और अभी देखिए पूड़ी मैं तल लेती हूँ। सब वो जो चीज़ें सारी बनानी थी ना, वो सब मैंने बना के रखी है, लेकिन अभी मैंने सब्ज़ी नहीं बनाई है। ये देखिए पूड़ियाँ मैंने इधर तल ली है, क्योंकि सब्ज़ी ना फिर मैं यही वाली कढ़ाई में बनाऊँगी, इसीलिए मैंने सोचा पहले पूड़ी पहले हलवा बनाती हूँ, फिर हलवा को निकाल के एक बर्तन में रख दूँगी, फिर इसी में पूड़ी तल लूँगी और सबसे लास्ट में इसमें छौंक दूँगी सब्ज़ी, तो फिर ये होता रहेगा आराम से। और सब्ज़ी ना बना रही हूँ बैंगन की बैंगन की ही सब्ज़ी बन रही है आज। वैसे कुछ था नहीं बाज़ार, अभी दो दिनों से गए नहीं हैं ये, तो बैंगन था एक घर में रखा था, तो मैंने सोचा एक है तो आज इसको ही ख़त्म कर देती हूँ। और इधर मैंने सारी तैयारियाँ कर ली हैं, खीर बनी है और हलवा भी बना है, तो माता रानी को भोग लगाने के लिए ना मैं निकाल रही हूँ। और जो मैंने मेरे सेकंड वाले चैनल पे कन्या पूजन के लिए मैंने बनाए थे ना भोग भोजन, तो उसमें मैंने लहसुन और प्याज का प्रयोग किया था ना, तो मेरी ना बहुत सारी बहनों ने और भाइयों ने बताया था कि कन्या पूजन के लिए या फिर नवरात्रि में प्याज और लहसुन नहीं यूज़ करते हैं, तो होगा, लेकिन हमारे यहाँ ना मैंने कभी हमारे घर में सुना ही नहीं, ना मैंने मेरी सासू माँ से सुना है और ना मैंने कभी मेरे घर में वहाँ मायके में सुना है, किसी ने कभी कुछ रोक टोक किया ही नहीं। और हमारे यहाँ नवरात्रि में बराबर लहसुन, प्याज ये सारी सब्ज़ियाँ बनती रहती हैं, तो मुझे इसके बारे में कुछ पता ही नहीं था। हालाँकि मुझे आप सभी से भी कुछ सीखने को मिलता है जो मुझे नहीं पता होता है। तो माता रानी को मैंने भोग भी लगा दिया है और इधर आ गई हूँ मैं बाहर, धोने हैं मुझे कपड़े। अच्छा हाँ, एक बात तो मैं बोलना ही भूल गई, वो जो प्याज और लहसुन वाली बात हो रही थी ना, इस पे ना मुझे बहुत जनों ने टोका था। तो जब मैं मैहर गई थी ना बाबू का मुंडन करवाने के लिए, तो वहाँ हम लोगों ने रोट बनाया था, आटे का हलवा और पूड़ी, और हम लोगों ने अपने लिए बनाई थी सब्ज़ी। तो वहाँ पे मैंने भी प्याज का उपयोग किया था, प्याज से हमने सब्ज़ी छौंका था। तो वहाँ पे मुझे ना एक दो बहनों ने टोका था, मतलब कमेंट बॉक्स में मेरे, कि दीदी ऐसी जगहों पे ना प्याज और लहसुन नहीं यूज़ करते हैं। तो उस समय मैंने सुना था, हालाँकि मुझे ये बात याद थी, लेकिन मैं, मुझे ये नहीं पता था कि हाँ अभी भी इस समय भी नहीं यूज़ करते हैं। अब मुझे पता चल गया है, लेकिन कभी हमारे घर में इन सारी चीज़ों का ज़िक्र ही नहीं होती है, तो इसके बारे में मुझे भी नहीं पता थी। अभी धोने लग गई हूँ मैं कपड़े, और कपड़े धोने के लिए, नहाने के लिए बहुत दिक्कत है। तो जो बाहर ईंट है यहीं पे मैं कपड़े धो लेती हूँ। अभी यहाँ पे ना एक सीमेंट की बोरियाँ डाल दी हूँ और वहाँ पे अच्छे से साफ़ कर ली हूँ। साफ़ करने के बाद यहीं पे धो लेती हूँ कपड़े। अभी थोड़े दिनों की परेशानी है, नहीं तो फिर दिक्कत नहीं रहेगी। जो बाथरूम टूट गया है ना, अगर वो लास्ट में टूटता तो इतनी दिक्कत नहीं होती, लेकिन वो टूटता नहीं तो फिर काम नहीं शुरू हो पाता, इसीलिए पहले से पहले वही टूट गया है। बच्चे नहीं हैं, नहीं तो और ज़्यादा कपड़े हो जाते धोने के लिए, वो लोग तो है नहीं, नानी के यहाँ गई हैं। अभी अष्टमी हो गया है तो देखो कौन कौन आता है। मानसी ना जल्दी से आने का वहाँ से नाम नहीं लेती है, और जब आ जाती है, यहाँ कोई आ जाता है तो यहाँ से फिर नानी के यहाँ जाने के लिए तैयार हो जाती है। तो अभी देखती हूँ वो कौन कौन आता है। सोना तो ज़रूर आएगी, क्योंकि वो ना मेरे बगैर इतना रह नहीं पाती है। अभी पहली बार है जो सोना, नैन्सी को मैं सोना बोलती हूँ, जो पहली बार इतना रह गई है। नहीं तो माही और मानसी दोनों नानी यहाँ रह जाती है और नैन्सी ना नहीं रह पाती है। तो अब की जाके रह गई है इतने दिन, तो उसको बुलवाने वाली हूँ मैं, बुलाऊँगी सबको, लेकिन हाँ मानसी नहीं आएगी तो उसको ना मम्मी लोग भी रोक लेती हैं, क्योंकि वहाँ पे वो ज़्यादा रही है ना, इसीलिए। तो अभी मैं कपड़े धो ली हूँ।
बर्तन धोने हैं तो इधर बर्तन धोने की तैयारियाँ कर रही हूँ। जो ड्रम वगैरह है ना, जब सुबह पानी भरते हैं ना दीवारों में तराई करने के लिए मतलब पानी डालते हैं ना तो यहाँ पे पानी मैं ड्रम को निकाल देती हूँ तो यहाँ पे भर देते हैं ये, ताकि मुझे भी आराम रहता है फिर बार बार हैंडपम्प पे नहीं जाना पड़ता है। पाइप से पानी भरते हैं लाइट वाली मोटर से तो यहाँ मोहल्ले से ही आता है, क्योंकि हमारे घर में नहीं है ना तो इसीलिए मोहल्ले से आ जाता है, पानी मिल जाता है आराम से। तो अभी जितने दिन काम चल रहा है उतने दिन तो मिलेगा ही मिलेगा तो फिर उतने दिन आराम रहेगा, पानी नहीं भरना <laughs> पड़ेगा, नहीं तो फिर भरना ही पड़ेगा। तो अभी मैं एक बाल्टी ले ले रही हूँ हैंडपम्प से। और हाँ मुझे ना मेरी बहुत सारी बहनों ने टोका था, दीदी आप ना साड़ी पहन के इतने सारे काम कैसे कर लेती है इतना जल्दी जल्दी, गिरती नहीं है क्या? तो नहीं, मेरी आदत है, अभी आज से थोड़ी ना साड़ी पहनना मैंने शुरू किया है। मुझे ना दस साल हो गए हैं मेरी शादी को, 2012 में मेरी शादी हुई थी, तो दस साल होने वाले हैं मेरी शादी को, आदत पड़ गई है। हाँ, जब शुरू शुरू में मेरी शादी हुई थी ना, उस समय मैं रोने लग जाया करती थी जब साड़ी मुझे पहनना पड़ता था, क्योंकि मायके में हम सूट पहनते हैं और यहाँ आके डायरेक्ट, मतलब डायरेक्टली जब कोई चीज़ पहनो तो कितना, मतलब कितना कोई चीज़ कभी ना किए रहो, डायरेक्ट एक बारगी इतना सारा रख दिया जाए आपके सामने कि ये काम आपको करना है आज तो करना ही है, तो क्या होता है बड़ी सी हो जाती है, बड़ी उलझन सी लगती है। तो उस समय ना मुझे बड़ी उलझन लगती थी, मैं रोने लग जाया करती थी, रोती भी थी, मुझे अजीब सा लगता था। जब मैं बर्तन धोती थी तो साड़ी के तो हाँ, मैं कह रही थी कि जब मैं झाड़ू लगाती थी तो आ, बर्तन मांजती तो साड़ी का जो है साड़ी भीग जाती और जब झाड़ू लगाती तो नीचे मिट्टी लग जाया करती थी। तो कुछ ऐसा हाल था मेरा। अभी तो सब कुछ कर ले रही हूँ आराम से, तो अभी बर्तन धो लेती हूँ, फिर आप सभी से मिलती हूँ, ठीक है।
तो ये देखिए अभी है शाम का समय और घर में अंधेरा अंधेरा सा दिख रहा होगा ना, तो हम माँ बेटे की चल रही है यहाँ पे मस्ती, क्योंकि कोई नहीं है, सिर्फ हम और माँ बेटे है यहाँ पे, मतलब माँ बेटे हम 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 <laughs> मतलब माँ। तो बाबू रो अकेले ना आराम से पड़ा था, उल्टा आराम से। तो मैंने कहा क्या हुआ, आ जाओ मम्मा पास आ जाओ। हम्म, हम्म, हम्म।
तो दोस्तों आज के लिए इजाज़त दीजिए। बिल्ली थी घर में, वही देख रही थी, बिल्ली इतनी ज़्यादा है हमारे घर में, कुछ कहने को नहीं था। दूध गिरा देगी, भाग गई छटंकी। <laughs> और ये राजा साहब को देखिए, राजा साहब ना झूल रहे हैं झूला बैठ के। <laughs> हंस रहा है बदमाश, ये देखिए हंस रहा है। तो अब इसी के साथ दीजिए इजाज़त, मिलते हैं कल के ब्लॉग में। थोड़ा सा इससे मिल लीजिए फिर से ये। Thank you, bye bye.